वो 17 साल पहले मेरे पिता जी गुज़र गए थे महादेव की बहुत भक्ति करता हूँ उझे छे मैने पहले सपने में आगासादु आए और एक जन मोला कि मैंने वह तुम मेरे पिता बन जाओ तो कहते की खंड़ोबार मंदीरा पुना मैं तो आ जोगा तो मुझे समाल है तो सपन तो सपन है यह जगत भी भगवत सुरूप है पर इसका देखो भगवान सीव क्या कह रहे है उमा कहों मैं अनुभव अपना सत हरी भजन जगत सब सपना अच्छा आप विचार करके देखो सपन में तीन प्रकार के सपन होते हैं एक होता सात्विक जिसे आपने ब मतलब नहीं होता तो तीनों गुनों से आये हुए शोपनों में यह कोई महत्मा आता है कोई भगवान आते हैं तो हम उसे भगवान की ब्रती जो पवित्र है उसे क्रपा समझते हैं लेंगा उसको इस चिंतन में लहती कि इसका मतलब क्या होता है कुछ मतलब नहीं होता सौपना है एक दिन राजा जनक जी ने चौपने में देखा कि मेरा राजी छिन गया और मैं बिकारी बन गया बहुत भूखा हूं तो किसी तरह से दालो चावले करते कि तो मिट्टी की उसमें पका रहे थे इसने साण आया और दो लड़ते लड़ते हो सब भिकर गया अब बड़े भोंक से व्यकुला ऐसे उठें तो देखा कि राज सिंह सैया पर सयन करा ये सत्य के वह सत्य है जो अवित देख रहा था भी कारी ऑभी देख रहा हो कि राजैया पर तो सवा में जाकर पूछा यह सत्य के वो सत्य कोई उत्तर नहीं दे पा रहा था तो अश्ट्रावक्ष जी जी वह बहुत बड़ा प्रसंग लेकिम सारा वो सी दे बोले ना यह सत्य ना वो सत्य समझ रहें यह भी असत्य है और वो भी असत्य है इसलिए नाम जब करो इनक का कोई पॉजिटिव और निग्योटिव कोई स्कारत नहीं है